हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका बहुगना क्लासेस में तो आज की विशेस खबर यह है कि उत्राखंड SSSC ने उत्राखंड अधिनस सेवा चैन आयोग ने कनिस सायक एवं आसुलिपिक वैक्तिक सायक के जो ग्रूप C का एक्जाम होने वाला है 1 दिसंबर को हाई कोट के अंतरगत आने वाले स्विल कोट और फैमिली कोट के जो ग्रूप C के एक्जाम होने है उनके लिए एड्मिट कार्ड जारी कर दिया है तो इसके लिए एड्मिट कार्ड का क्या प्रोसेजर है कैसे डाउनलोड करना है यह मैं आपको समझा देता हूँ बहुत इजी लेंग्वेज में और विद प्रैक्टिकल आपको समझा रहा हूँ यह डेस्क्टॉप यू है मोबाइल व्यू भी मैं आपको प्रोवाइट करवा दूँगा तो सबसे पहले हम ट्रिपल एससे की वेबसाइट खोलेंगे तो वेबसाइट खोल जाने के बाद पहला लिंक दिया हुआ है मानिया उच्चनियाएले नैनिताल एडमिट कार्ड ही तो क्लिक करें तो यहाँ पे क्लिक कर दिया हम लोगों ने यह डेटा खोल गया है और यह जो है ऑनलाइन OTR का एप्लिकेशन फॉर्म है क्योंकि इसे के अंदर से अब आडमिट कार्ड डालोड होना है तो यहाँ पे यूजर नेम है और यूजर नेम और पासवर्ड हम लोग डालेंगे यह capture code है इमेज एक दीवी है यहाँ पे ये वाली तो हम यहाँ पे यह image का code डाल देते हैं यह code डाल दिया जैसे हमने login किया तो login करने पर हमें यह necessary notes दे दिये उसने instruction दिये हैं इस पर click करके यह instruction को allow किया click किया और go पर गए go पर जाने के बाद है application form हमारे पास इस तरह से दिख गया है home, profile यह यहाँ पर हम जाएंगे my application पर my application पर जाने के बाद यहाँ पर select year 2019, 17 तो 19 में यह form भरा गया था select post name यह click करेंगे हम junior assistant and stenographer, personal assistant under high court of उत्रकंड इसे click किया click करने के बाद application ID है यह इसे click करेंगे और hall ticket पर click करेंगे हम लोग तो hall ticket पर जैसे click किया तो admit card generate होके आ जाएगा इस तरह से admit card आ चुका है इसका आप print निकाल दीजिए तो उमीद है आपको desktop view का idea तो लग गया होगा कि desktop में अगर हम किसी laptop में या किसी computer में अगर admit card निकालना चाह रहे हैं और कोई problem हो रहे हैं तो इस video को देखके आप आप एक्सेस कर सकते हैं एक्स दिली आप admit card निकाल सकते हैं इसके बाद मैं mobile view के बारे में बात करता हूँ यदि हमें mobile view पे अपना admit card खोलना है तो सबसे पहले हम अपना कोई browser खोलेंगे मैंने google chrome खोला है अपने mobile पर और यहाँ पे triple sc की website में खोल देता हूँ website खोलने के बाद सबसे पहला link जो आज ही update हुआ है admit card है तो क्लिक करें तो इसे मैं first link जो है इसे क्लिक कर देता हूँ इसे क्लिक करने के बाद यह यहाँ पर detail आ गई वही otr form की जो मेरे desktop पे थी तो यहाँ पर मैं अपना login ID और password डाल देता हूँ login ID password डालने के बाद यह एक image जो दिखाई गई है हम इस code को डाल देंगे यहाँ पर जैसे हमने code डाला तो हमारा एक नया page खुल जाएगा जो कि हमारा otr page होगा one time registration page होगा इस तरह से otr page खुल गया यह instructions है और हमें इसको allow करना पड़ेगा एक box है यहाँ पर छोटा सा इसे tick करके go पे जाना पड़ेगा next page screen पे खुल चुका है और यह जैसे हम इसमें आगे बढ़ेंगे तो यह सारे home, my page, profile creation यह सब options हमें मिल रहे हैं इसमें हम click करेंगे my application पे my application पेज खुलने के बाद हम यहाँ से year select करेंगे जो कि 2019 है और select post name तो यहाँ से हम उस post को select कर देंगे third number पे है यह वाली post junior assistant in under high code इसे select करने के बाद application ID हमें दिखेगी तो हम इसको tick कर देंगे tick करने के बाद hall ticket पे जाएंगे और hall ticket के बाद हमें admit card generate होता दिख जाएगा तो इस तरह से मैंने दोनों view यहाँ पे दिखा दिये हैं desktop view भी दिखा दिया और mobile view भी दिखा दिये हैं किसी को इसके बावजूद भी कोई परिशानी हो तो आप comment section पे जरूर आप मुझे inform कर सकते हैं जितना हद तक होगा मैं आपकी मदद करूँगा इसी तरह से अपना support बनाए रखेगा thank you so much मिलेंगे next वीडियो में